प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से, प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से, मीडिया न्यूज़ के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से आप सब में ये बात फैला रही है कि dr.Biswaroop Roy Chowdhury जो हैं वो एक फ्रॉड हैं और उन, उनसे एक भी पेशेंट आज तक ठीक नहीं हुआ। हमने पत्र भेज के इनवाइट किया कि आप आएँ, हमारे पेशेंट की जांच करें और वाकई में देखें कि वो ठीक होने कि नहीं हो रहे और देश को बताएं कि ठीक हो रहे हैं कि नहीं। यहाँ मामला सिर्फ इतना है कि कोई भी पद्धति अगर भारतीय सिस्टम से निकल के आती है, भारत की नेचुरोपैथी से निकल के आती है, आयुर्वेद से निकल के आती है, तो उसको दबाने का के लिए पूरा तंत्र है। Health freedom is my birth right and I shall have it. वो इसलिए बोलना पड़ रहा है क्योंकि आज भी अंग्रेजों का कानून ही है। वो जो ड्रग एक्ट था 1940 का, जो अंग्रेजों ने इसलिए बनाया था ताकि इस देश के, हमारे देश के जो प्राचीन पद्धति है, आयुर्वेद है, नेचुरोपैथी, इसको ख़त्म करके, इसको नाश करके इसकी जगह पे एलोपैथी सिस्टम लागू किया जाए। उनके जाने के बाद यही ड्रग एक्ट बन गया drug and magic remedy act. और इस एक्ट के तहत अगर कोई ये बोल दे, अगर कोई ये बोल दे कि भाई किडनी फेलियर ठीक हो सकता है, diabetes ठीक हो सकती है, हार्ट डिजीज ठीक हो सकता है, थैलेसीमिया ठीक हो सकता है, तो नतीजा ये कि ये कानूनी अब जुर्म है because of this act, और उस इंसान के ऊपर केस हो सकता है। मेरे ऊपर केस हुआ ही पड़ा है। जबकि असली बात यह है कि ये सारी बीमारियां ठीक नहीं हो सकती एलोपैथी से, बट ये इंडियन ट्रेडिशनल सिस्टम से सारी ठीक हो सकती हैं, होती हैं। अब अगर आपको देश को इस चुंगल से बाहर निकालना है, अगर हेल्थ फ्रीडम अपने आप को देना है, तो आपको कुछ करना पड़ेगा, कुछ मुझे करना पड़ेगा। पहले मैं अपनी बात करता हूँ। 23 जुलाई को मैं देश को देने जा रहा हूँ गिफ्ट में, तोहफे में, हिम्स जलंधर, यानी कि हिम्स जलंधर में इलाज, गरीबों का इलाज पूरी तरह मुफ्त होगा। मेरा डेफिनेशन गरीब, गरीब का मतलब ये कि ऐसा इंसान जिसके पास एयर कंडीशन नहीं है घर पे, जिसके पास कार नहीं है, जिसके फैमिली इनकम 50,000 से कम है, मेरे हिसाब से वो गरीब है। आप में से जो लोग मुझे सुन रहे हैं, अगर आप पेशेंट हैं और इस गरीबी के मेरे पैरामीटर में फिट बैठते हैं और अगर आप हिम्स जलंधर में इलाज करवाना चाहते हैं मुफ्त में, तो स्क्रीन पे दिए हुए इस लिंक में जाके अपना मेडिकल हिस्ट्री भर दीजिए, अपना एड्रेस, फ़ोन नंबर डाल दीजिए। हमारे नाइस एक्सपर्ट, नाइस माने network of influenza care expert, जो पूरे देश में 1000 से अधिक है, यानी कि हर डिस्ट्रिक्ट में कम से कम एक, वो आपके पास पहुंचेंगे, आपसे मिलेंगे, आपके मेडिकल हिस्ट्री और आपका जो फाइनेंशियल बैकग्राउंड को जांच करेंगे और आगे हमें रिकमेंड कर देंगे। और आपका इलाज, आपका रहना, आपका खाना हिम्स जलंधर में पूरी तरह से मुफ्त। अब एक काम आपको करना है, आप सबको 23 जुलाई में मुझसे जुड़ना है। कैसे जुड़ना है?
23 जुलाई को पूरे देश में लगभग हर स्टेट के एक दो एक दो पेशेंट, ऐसे पेशेंट जिन्हें बोल दिया गया था किडनी फेलियर के पेशेंट, diabetes टाइप वन, थैलेसीमिया के patient, cancer patient, heart patient, आप कभी ठीक नहीं हो सकते, अब वो सब ठीक है ग्रेड सिस्टम से, gravitation resistance and diet system से। एक ऐसा सिस्टम जिसका मैंने आविष्कार किया था आज से पूरे पौने दो साल पहले, और जिस सिस्टम को यूज़ करके ऐसे हज़ारों लोग जो एक टाइम पे डायलिसिस पे थे अब डायलिसिस मुक्त हो गए, एक टाइम पे इंसुलिन पे थे अब इंसुलिन फ्री हो गए, एक टाइम पे ब्लड ट्रांसफ्यूजन हर महीने होता था अब वो ब्लड ट्रांसफ्यूजन होना बंद हो गया, पेशेंट पूरी तरह स्वस्थ हो गए। तो ये सारे पेशेंट पूरे भारत से आ रहे हैं। ये कार्यक्रम करने के पीछे का मकसद बड़ा सिंपल है। जब से मैंने आविष्कार किया ग्रेड सिस्टम का और जब से पेशेंट ठीक होते चले गए, ये एलोपैथी लॉबी प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से, प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से, मीडिया न्यूज़ के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से आप सब में ये बात फैला रही है कि dr.biswaroop roy chowdhury जो हैं वो एक फ्रॉड हैं और उन, उनसे एक भी पेशेंट आज तक ठीक नहीं हुआ, डायलिसिस मुक्त कोई नहीं हो सकता, इंसुलिन फ्री कोई नहीं हो सकता। तो ये इससे नुकसान सिर्फ और सिर्फ पेशेंट का होगा। अब पूरे देश के ऐसे पेशेंट्स जो ठीक हुए हैं वो आ रहे हैं और मैंने आपकी जानकारी के लिए उन्हीं सब लॉबीज़ को, मेडिकल एसोसिएशंस को, हेल्थ मिनिस्ट्री को, मेडिकल काउंसिल को हमने पत्र भेज के इनवाइट किया कि आप आएँ, हमारे पेशेंट की जांच करें और वाकई में देखें कि वो ठीक होने कि नहीं हो रहे, और देश को बताएं कि ठीक हो रहे हैं कि नहीं। यहाँ मामला सिर्फ इतना है कि कोई भी पद्धति अगर भारतीय सिस्टम से निकल के आती है, भारत की नेचुरोपैथी से निकल के आती है, आयुर्वेद से निकल के आती है, तो उसको दबाने का के लिए पूरा तंत्र है। इसी से हमें आज़ादी दिलाना है पेशेंट को, इस देश को, और वो तभी हो सकता है जब आप लोग साथ दें। फिलहाल तो सिर्फ मैं इतना चाहता हूं कि आप उस दिन ऑनलाइन प्रेजेंट रहें या टेलीविज़न के माध्यम से देखें, उन पेशेंट्स की बात को सुनें और वो टेक्निक जिनके द्वारा वो ठीक हुए वो भी आप सीखें। वो टेक्निक्स वहाँ सिखाया जाएगा और ये किताब का लिंक मिलेगा, इसमें वो सारे टेक्निक्स अच्छी तरह दिए हैं with all the evidences, with all the scientific proofs. मैं आपको बताना चाहूँगा, पिछले दिनों Shridhar university Pilani and Dayanand Ayurvedic college Jalandhar ने मिलकर एक ऑब्जर्वेशन स्टडी किया हमारे पेशेंट्स पे और ये पाया 75% डायलिसिस पेशेंट की डायलिसिस पूरी तरह छूट गई उन पेशेंट्स की जिन्होंने 100% ग्रैड सिस्टम को अप्लाई किया। यानी कि 25% ऐसे भी पेशेंट थे जिनको हम मदद नहीं कर पाए या पूरी तरह से मदद नहीं कर पाए। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि अधिकतर पेशेंट पूरी तरह ठीक हो सकते हैं। इस बात को दबाया जा रहा है, जितना हो सके उसको छुपाया जा रहा है। इस बात को लोगों तक पहुंचाना है आपकी मदद से कि लोग घर बैठ के भी जो बीमारियां सो कॉल्ड इनक्यूरेबल है वो क्योर हो सकती है। याद रखिए, मेरे हिसाब से कोई भी बीमारी लाइलाज नहीं होती है, लेकिन ये एक सिस्टम बना दिया एलोपैथी सिस्टम और एक कानून बना दिया ताकि लोग बीमार रहते, जिंदा रहते हुए बीमार रहें, क्योंकि जिंदा रहेंगे, बीमार रहेंगे तो ही व्यापार हो पाएगा, मेडिकल इंडस्ट्री तभी फलेगी फूलेगी। आपको बीमार करने के लिए, बीमार रखने के लिए बात बात पे बहाने से कुछ ना कुछ आपके अंदर डाल दिया जाता है। आप गौर करेंगे कि आपके बॉडी में बहुत सारे हेल्थ सिम्टम, बहुत सारे और हेल्थ की समस्याएं जुड़ गई होंगी उस दिन के बाद से। आप खुशकिस्मत हैं कि अचानक आपकी मौत नहीं हुई है। दूर से कंट्रोल करने वाली बात है। आज अंग्रेज यहाँ नहीं है, लेकिन अंग्रेजों के वो जो लॉ हैं, वो कानून हैं, वो दवाइयाँ हैं, वो यहाँ पे हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि 23 जुलाई एक नया क्रांति की शुरुआत करेंगे, health freedom. And I know that health freedom is my birth right and I shall have it.